Everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेन साइंस की बुक का चैप्टर सिक्सटीन। इसमें हम Exercise Solutions देखेंगे। इससे पहले इंटेक्स्ट सॉल्यूशन हमारे कंप्लीट हैं। तो पहला क्वेश्चन है, what changes would you suggest in your home in order to be environment friendly. अगर आपको एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनना है तो आपके घर में आपको क्या-क्या चेंजेस आप सजेस्ट करेंगे कि ऐसा होना चाहिए। तो आंसर है इसका, changes can be undertaken in our homes to be environment friendly. ये आप चेंजेस ले सकते हैं। Switch off the electrical appliances when not in use. तो देखिए जब आप रूम में नहीं है तो फैन लाइट वगैरह स्विच ऑफ कर दीजिए। क्या करेंगे वो चल के, किसको हवा देंगे, है ना। Turn the taps off while brushing और bathing and repair the leaking taps. तो जो टैप्स टंकियाँ वंकियाँ जो बह रही हैं, टपक रही हैं, उनको ठीक कराएँ। जब आप ब्रश कर रहे हैं जिस समय पर, उस समय पर फालतू में आप टंकी ना खोल करके रखें। जब नहा रहे हैं तो भी ज़्यादा पानी वेस्ट ना करें। तो पानी को बचाएँ, बिजली बचाएँ। Throw biodegradable and non biodegradable waste in separate bins. तो दो जो है डस्टबिन बनाएं। एक बायोडिग्रेडेबल वेस्ट होता है, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट वो होता है जैसे कि जो, आ, फलों के, सब्जियों के छिलके हो गए, है ना, ये होता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। नॉन बायोडिग्रेडेबल यानी कि जो सड़ता नहीं है वो होता है नॉन बायोडिग्रेडेबल, जैसे प्लास्टिक वगैरह हो गया, कांच हो गया। ये अलग अलग डब्बों में डालें ताकि इनका सेग्रीगेशन, इनको अलग अलग करना आगे के लिए भी आसान हो जाए। जो वर्कर्स उसको फिर सेग्रीगेट करते हैं। कंस्ट्रक्ट कंपोस्टिंग पिट्स, यानी कि कुछ अगर आपके घर में गार्डन वगैरह है, थोड़ा एरिया है जहाँ पर, फिर तो आप गड्ढा खोद करके कंपोस्टिंग पिट बना सकते हैं। यानी कि जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है जैसे कि सब्जी फलों के छिलके वगैरह, वो गड्ढे में डालें, उसको फिर ढक के करके रखें, उससे क्या होता है, उर्वरकता बढ़ती है ज़मीन की, उस पर आप फिर पौधे लगा सकते हैं। Food items such as jam, pickle, etc. come packed in plastic bottles. These bottles can be used later for storage purpose. तो जैसे कि जैम और, अ, अचार वगैरह जो है वो डब्बों में आता है ना, प्लास्टिक के डब्बों में आता है, कई बार कांच के डब्बों में आता है, तो उनको आप फेंके ना, फिर दोबारा से उसका रीयूज़ करें और दूसरी चीज़ें स्टोर उसमें कर सकते हैं। तो इस तरीके से ऐसी प्रैक्टिसेस फॉलो करके ना हम लोग एनवायरनमेंट फ्रेंडली अपने घर को बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, can you suggest some changes in your school which would make it environment friendly. आप अपने स्कूल में क्या-क्या ऐसी चीज़ें कर सकते हैं कि आपका स्कूल एनवायरनमेंट फ्रेंडली बन जाए। तो देखो आंसर है, changes that can be undertaken in our school to make it environment friendly. तो electricity can be saved by switching off lights and fans when not required. तो वही बिजली जो है पंखा वंखा बंद रखें जब ज़रूरत ना हो। टर्न द टैप्स, टैप्स बंद रखें। बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो है वो भी आप सेपरेट कर सकते हैं। सेम ही तरीके हैं। और स्कूल में जो है जैसे कि आप ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली चीज़ों का इस्तेमाल करें, डस्टबिन होने चाहिए वो भी सेपरेट होने चाहिए कि बायोडिग्रेडेबल नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है। और जैसे, अ, जो बोर्ड वगैरह है, है ना, अ, उसमें आप जो इंक वाला इस्तेमाल कर रहे हैं, चौक वाला इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर उसको वेस्ट ना करें। तो बेसिकली आप ना अगर कुछ भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाना चाहते हैं तो वेस्टेज ना करें, वेस्ट ना करें, चीज़ों का जुडिशियसली इस्तेमाल करें, पानी ना वेस्ट करें, कचरा ना फैलाएं। इसी तरीके से आप एनवायरनमेंट फ्रेंडली बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, we saw in this chapter that there are four main stakeholders when it comes to forest and wildlife. Which among these should have authority to decide the management of forest produce? Why do you think so? तो हमने चैप्टर में पढ़ा है कि चार अथॉरिटी हैं जो फॉरेस्ट पे कंट्रोल रखती है, तो आपके हिसाब से आ, किस तरीके से उसको मैनेज किया जाना चाहिए, किसको मैनेज करना चाहिए? तो आंसर है forest department of the government should have the authority to decide the management of forest produce. तो जो भी फॉरेस्ट से चीज़ें आ रही हैं वो गवर्नमेंट ही डिसाइड करे कि किस तरीके से उनका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। This is because the forest department is the caretaker of forest land and responsible for any damage to the forest. तो जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट होता है ना, वही केयर टेकर होता है फॉरेस्ट का, और वही रिस्पॉन्सिबल होता है कि फॉरेस्ट में कुछ गड़बड़ हो रही है, सही हो रहा है, तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can you as an individual contribute or make difference to the management of forest and wildlife, water resource, coal and petroleum? तो आप एक इंडिविजुअल हैं, आप किस तरीके से इन फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को कैसे आप मैनेज करें कि सब चीज़ें ठीक रहें। तो फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ का देख लेते हैं। सबसे पहले we should protect, we should protect against the cutting of trees. हमें प्रोटेस्ट करना चाहिए, मतलब विद्रोह करना चाहिए, या फिर अगर कोई जंगल कट रहा है या फिर फालतू के पेड़ वेड़ काटे जा रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन के खिलाफ हमें आवाज़ उठानी चाहिए। We should protest against the poaching of wild animals. We should stop the annexation of forest land by for our use. तो देखो, पोचिंग ऑफ वाइल्ड एनिमल्स यानी कि जो वाइल्ड एनिमल्स को मारा जाता है फिर उनको बेचा जाता है, है ना, ये सब जो है इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। और अगर कोई ज़बरदस्ती होता है ना, लैंड हड़प लेता है, जंगलों का लैंड, तो उसको भी रोकना चाहिए। वाटर का हम लोग किस तरह से अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो turn the taps off while brushing और bathing and repair leakage leaking taps. We should practice water harvesting. We should avoid the discharge of sewage and other waste into rivers and other water resources. तो हम लोगों को वाटर हार्वेस्टिंग प्रैक्टिस करनी चाहिए और हम लोगों को अवॉइड करना चाहिए डिस्चार्ज ऑफ सीवेज और बाकी जो है वेस्ट रिवर में। तो रिवर में जो है वो गंदगी वगैरह हम लोगों को नहीं फैलानी चाहिए। कोल और पेट्रोलियम में देखें, we should take a bus और practice car pooling to avoid excessive use of petroleum. तो हमें बहुत ज़्यादा पेट्रोल का भी, मतलब जैसे अकेले अकेले कार में नहीं जाना चाहिए। कार पूलिंग, कार पूलिंग होती है जैसे कि तीन चार लोग मिल करके जो है कार से ट्रैवल कर लिया। We should stop using coal as fuel. हम लोग को कोयले का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोयले से बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है, air pollution, land pollution, water pollution, सब मतलब बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है कोयले से, तो उसका इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए। We should use alternative source of energy such as hydro energy and solar energy instead of depending largely on coal and petroleum. तो कोल एंड पेट्रोलियम पर डिपेंड करने से अच्छा है हम लोग हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो कि पानी से बनती है, सोलर इलेक्ट्रिसिटी जो कि सूरज की रोशनी से बनती है। उसका इस्तेमाल हमें ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से हम लोग को मतलब ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली फ्यूल्स है, सोलर और हाइड्रो जो है, इससे हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचता है, पोल्यूशन भी ये नहीं फैलाते, इसलिए इनका इस्तेमाल हमें करना चाहिए। क्वेश्चन फाइव है, What can you as individual do to reduce your consumption of various natural resources? आप एक इंडिविजुअल, एक पर्सन के तौर पर अपने नेचुरल रिसोर्सेज का जो कंजम्पशन है उसको कैसे कम कर सकते हैं? तो देखो इसका आंसर है नेचुरल रिसोर्स जैसे कि water, forest, coal, petroleum etcetera are important for survival of human beings. तो ये हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। The ways in which we can reduce the consumption of various natural resources, तो वेज जिससे हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज को आ, का कंजम्पशन का इस्तेमाल कम कर सकते हैं। We should stop cutting trees, deforestation रोकना चाहिए हमें। We should use recycle paper to reduce the cutting of trees. तो पेपर जो हम लोग यूज़ करते हैं पेड़ों से बनता है, तो हमें वेस्ट नहीं करना चाहिए, रिसाइकल्ड पेपर का इस्तेमाल करना चाहिए ताकि पेड़ कम से कम कटे। We should not waste water, पानी बर्बाद नहीं करें। वाटर हार्वेस्टिंग हमें करनी चाहिए। We should practice car pooling to avoid the excessive use of petroleum, मतलब हम लोगों को का या तो कार पूलिंग करनी चाहिए या तो हम लोग को बसेस से जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल करना चाहिए। We should use alternate source of energy such as hydro and solar, तो हाइड्रो एनर्जी सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करना चाहिए। देखो यही है, दो चार चीज़ें याद कर लो, सब में यही चिप दो, ऐसा ही है ये वाला चैप्टर ना। List five things you have done over the last one weeks to conserve natural resource. पिछले पाँच हफ्तों में आपने ऐसा क्या किया, क्या कुछ किया है आपने ऐसा जिससे आप अपने एनवायरनमेंट को या फिर नेचुरल रिसोर्स को कंजर्व कर सकते हैं? तो to conserve natural resources, travel by a C N G bus for long distance and walk for short distance. You can also use a cycle. आप साइकिल का इस्तेमाल कर सकते हैं बाइक की जगह। बाइक में क्या होता है, पेट्रोल लगता है, पेट्रोल एक पोल्यूटिंग रिसोर्स है, पोल्यूशन फैलाता है, तो आप साइकिल से जा सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, पास जाना है तो सी एन जी बसेस से जा सकते हैं, दूर जाना है तो। फिर उसके बाद रिसाइकल पेपर का इस्तेमाल करें। Throw biodegradable non biodegradable biodegradable waste in separate bins, तो अलग अलग जो है डस्टबिन्स में डालें biodegradable non biodegradable waste. Plant trees and promote afforestation, पेड़ लगाएं। Use electricity and water judicious judiciously, यानी कि बिजली पानी का समझदारी से उपयोग करें। Adopt alternative source of energy. Alternative source of energy कौन से होते हैं? सोलर, हाइड्रो, है ना, ये ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी होते हैं। ऑल्टरनेटिव क्यों? क्योंकि जो मेन सोर्स जो कि पिछले साठ सत्तर साल से इस्तेमाल कर रहे हैं वो है कोल, पेट्रोलियम। तो इसकी जगह अगर हम लोग हाइड्रो, सोलर, है ना, या फिर न्यूक्लियर, इनका इस्तेमाल करें, इन एनर्जीज़ का इस्तेमाल करें, तो फिर एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी हो सकते हैं और ये पोल्यूशन भी कम करते हैं। नेक्स्ट है, आप क्या कर सकते हैं to increase the pressure on our natural resource. Natural resource पे प्रेशर बनाने का काम तो नहीं करना चाहिए, बट कैसे कर सकते हैं? Use non renewable sources of energy, waste water, waste electricity, use plastic, ये सब हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि ये सब नुकसानदेह होते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए। एक्सेलरेटर्स वो होते हैं जो सीढ़ियाँ होती हैं ना, जो अपने आप चलती रहती हैं, वो एक्सेलरेटर होते हैं, मॉल वगैरह में होती है, एयरपोर्ट पे होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल अगर हम ज़्यादा करेंगे तो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज पे जोर पड़ता है बहुत ज़्यादा।
क्वेश्चन सेवन है, on the basis of the issues raised in this chapter, what changes would you incorporate in your lifestyle in a move toward a sustainable use of resources? तो चैप्टर के बेसिस पे आप क्या-क्या बदलाव लेकर के आ सकते हैं अपनी लाइफ में ताकि हम लोगों की ज़िंदगी मोर सस्टेनेबल हो जाए। सस्टेनेबल का मतलब होता है हम लोग कम से कम रिसोर्सेज का इस्तेमाल करें और लंबे से ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए। तो वन शुड इनकॉर्पोरेट कुछ चेंजेस हमें अपने लाइफ में लाने चाहिए, जैसे कि stop cutting trees and practice plantation of trees, afforestation हम करें यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाएं। Stop using plastic and polythene bags for carrying goods, तो प्लास्टिक और पॉलीथीन बैग्स का कम से कम इस्तेमाल करें और कपड़े के बैग्स हम लोग सिल करके रखना चाहिए हम लोगों को, और जब मार्केट वगैरह जाएं तो उनको ही लेकर के जाएं सामान लाने के लिए। यूज़ रिसाइकल्ड पेपर, जो रिसाइकल्ड पेपर है उसका इस्तेमाल करें। Throw biodegradable and non biodegradable waste in separate bins. Waste the minimum amount of water while using and repair leaking taps. तो भाई बिजली पानी का सही तरीके से इस्तेमाल करें, कूड़े के दो अलग-अलग डिब्बे बनाएं जिसमें हम लोग जो जैविक कूड़ा है यानी कि जो सड़ सकता है या फिर जो उर्वरकता बढ़ा सकता है ज़मीन की उसको अलग रखें, प्लास्टिक और ग्लास इन सबको अलग कचरे के डब्बे में डालें, प्लास्टिक के बैग्स का इस्तेमाल कम से कम करें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, पेपर को रिसाइकिल करें। तो ये सब चीज़ों का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं अगर हमें अपने लाइफ को सस्टेनेबल बनाना है। ये थे सारे क्वेश्चंस एक्सरसाइज के। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.